प्रेज लॉड आज साइमन एंड सेंट जूड का त्यूहार है सर प्रेदम आप सभी को आज के त्यूहार के डेट सारी शुब कामना है आज मनन के लिए हमारे लिए प्रेभु का वच्छन यह है संद्लोकास का सुष समाचारा थिया इच्छे पसंग्या बारा सी लेकर सूला तक उन दिनों ईसा प्रार्थना करने एक पहाड़ी पर चड़े और वे रात भर इश्वर की प्रार्थना में लीन रहे दिन होने पर उन्होंने अपने शिश्यों को पास बुलाया और उनमें से बारव को चुन कर उनका नाम प्रेरित रखा सीमाच जिसे उन्होंने पेत्रुस नाम दिया और उसके भाई अंद्रेयस को याकुब और योहन को फिलिपी और बर्थलोमी को मती और थमस को अलफाई के पुत्र याकुब और सीमन को जो उत्साही कहलाता है याकुब के पुत्र यूदस और यूदस इसकरियती जो विश्वास खाती निकला टिसमें प्यारे भाई और बहनों आज सेंजूर का त्योहार है साइमन का त्योहार है लेकिन उससे बढ़कर आज हमारे बचनों में जो प्रेरितों का नाम हमारे सामने दिया गया है उससे रिलेटर एक दो बात मैं आप सबों के साथ में साजा करना चाहूंगा प्रभू अपने जीवन के सबसे महतपूर्ण चीज़ों के पहले प्रार्थना करते हैं और वो भी काफी देर तक प्रार्थना करते हैं यहां पर भी हम देख रहा है कि प्रभू अपने शिश्यों को चुनने के पहले प्रार्थना में समय बिताते हैं और उसके बाद वे बारह शिश्यों को बुलाकर चुनकर और उन्हें प्रेरित नाम रखते हैं पॉसिल्स पिरे भाई और बेनों ये बारा जो लिस्ट है इनमें एक के साथ में भी कुछ अच्छा क्वालिफिकेशन हम नहीं जोड सकते हैं तोड़े बहुत हो सकते हैं लेकिन मोटा मोटे दोर पर अगर बताय जाए कोई ऐसे अच्छे क्वालिफिकेशन के साथ में हम नहीं जोड सकते हैं इस बात को थोड़ा और वित्रित करना चाहूंगा कि प्रभू अपने छिश्यों को चुनते समय वो किस प्रकार का व्यक्ति है या किस प्रकार कार्य करेगा इसकी तमाम जानकारी उनके पास में था ये जो चुने गए नियुक्त किये गए ये बारहों की क्या क्वालिटी है इनमें क्या निबुणताई है क्या समस्याई है ये तमाम चीज प्रभू को पता था उन्हें पता था कि यूदस सकरियती उन्हें पकड़वा देंगे दोका देंगे उन्हें पता था कि पेतरुस एक दिन उन्हें ठुकरा देंगे जब अपने प्रेरितों को उन्हें चुना नियुक्त किया उस वक्त भी प्रभू को सो फीसदी ये जानकारी थी लेकिन प्रभू को देखिए उन्हें पता था यूदस सकरियती ये मुझे धोका देगा दगाबाज है ये जानकर क्या उन्होंने उनको अलग किया अलग नहीं किया ये जानते थे कि पेत्रुस ये पेत्रुस मुझे ठुकरा देंगे ये जानकर उसको अलग किया नहीं किया जबकि उसी पेत्रुस उन्होंने उनको कलीसिया का शीर्ष बनाते हैं, उससमय भी उनके पास में यह option था कि इस व्यक्ति को नेता नहीं बनाते हैं क्योंकि यह सरप्रधम मुझे टुकराने वाले व्यक्ति है इसके बावजूद भी वो अपना दिरणाय पर अडिक रहता है ये बदलने के एक और मोका था संदियोन के सुसमाचा रध्याई 21 में उस मोकी के बारे में हम सुनते हैं जब पुनरुर्टित प्रभू पेतरुस के सामने प्रकट हुए उन्होंने उनसे पूछते हैं क्या तुमजे प्यार करते हो वही सवाल तीन बार पूछते हैं प्रभू का जो बुलावा था उनका जो चुनाव था और उनका जो नियुकती थी प्रभू उसी पर अडीग रहते हैं बदले नहीं, बदलते भी नहीं योहन पर पूरण विश्वास करते हैं वही सेमन पर पूर विश्वास करते हैं वही यूदस पर पूर विश्वास करते हैं पूरी कलिसिया की ज़वाबदारी सेमन का कंथों पर देते हैं अभी मैं इसको वित्रे द्रोप से क्यों कहां प्यारे भाई और बेहनों relationship में भी अक्सर इस बात को हम देखते हैं विशेश शोब से युवा युवतियां रिलेक्शन्शिप में होते हैं या कुछ समय के बाद में ये रिलेक्शन्शिप एक शादी में तब्दील हो जाता है पती पतनी बन जाते हैं उनके परिप्रेक्श में प्रभू की इस बात को में रखना चाहूंगा ऐसा नहीं था कि युदस इसकरियती को बुलाते समय वो दोकेबाज था ऐसा नहीं था कि सीमोन पेतरुस को जब प्रभू ने बुलाए उसी समय उन्होंने टुकराया था जबकि उन्होंने कहा था कि मैं इस दुनिया के आंत तक तुमारे साथ रहूंगा लेकिन दोनों बदल गए जब कोई भी विक्ति रिलेशन स्ट्रिप्स में होते हैं उनके कुछ गुण हमें पता होता है जबकि आप उनके साथ में जीवन जीना शुरू करते हैं उनके दूसरे गुण भी हमें पता होता है कुछ गुण अच्छे होते हैं कुछ गुण अच्छे भी नहीं होते हैं इस परिप्रेक्ष में इन वचनों को मेरी बात को फिर से सुने कि प्रभू ने ये जान कर भी कि ये विक्ति मुझे टुकरा देगा ये विक्ति दगाबाज है, उनी को उनी के साथ बने रहते हैं प्यारे भाई और बहनों, रिलेशन्शिप में ये बात का विशेश ध्यान रखियेगा जब आप एक विक्ति के साथ अधिक समय बिताना शुरू करेंगे ना सरिफ आप उनके साथ में उनके गुणों के साथ जीना होता है उनके इतने जो अच्छे नहीं होते हैं उन गुणों के साथ में भी जिने हम अवगुन कहते हैं उनी के साथ में भी जीना होता है पेतर उसको प्रभू ने नहीं बदला है इसी प्रकार आप जब भी कोई relationship में रहे हो सकता है कि आप जिने पसंद करते हैं उनमें कुछ गुण है कुछ जो गुण है जो आपको पसंद नहीं है एक बात को विशेश रूप से याद रखे हम में से कोई भी perfect नहीं है ना मैं perfect हूं ना आप में से कोई perfect है हम में कोई पूर्णता नहीं है हम में कुछ अच्छाईया है और अगर हमें अच्छाईया है तो हम में बुराईयां भी अवश्य होगी जब आप एक विक्ती को accept करते हैं उनकी अच्छाईयों के साथ में उनकी बुराईयों के साथ में भी accept करियेगा जीवन सरल रहेगा जीवन सहज रहेगा पेतरुस प्रभु को टुगराने वाले में सरप्रथम है उसी पर उन्होंने अपनी कलीसिय बनाई है अगर आपके परिवार का अंदर मान आपको करना है आपके लिए प्रभु ने जिने चुना है उनके गुन अब गुन सब के साथ एकसब करने की कोशिश कीजिएगा प्रभु आपको अनुगरह प्रदान करें आमे